हेलो दोस्तों, welcome to Aarush life. इस वीडियो में बताऊंगी कि पाँच महीने के बच्चे का वज़न, लंबाई और क्या-क्या उसका विकास होता है, क्या वह activity करता है। तो जब बच्चा घर में जन्म लेता है तो पेरेंट्स के मन में बहुत सारी एक्साइटमेंट होती है कि हमारा बेबी महीने टू महीने क्या नया करना सीखेगा और वह क्या-क्या activity करेगा। सभी बच्चों का डेवलपमेंट लेवल अलग-अलग होता है, तो बच्चे कुछ कुछ बच्चे होते हैं उस काम को दो महीने में सीख लेते हैं या पाँच महीने में सीख लेते हैं। कुछ बच्चे थोड़ा लेट सीखते हैं, कुछ जल्दी भी सीख लेते हैं, क्योंकि सभी का लेवल अलग होता है। तो वन से लेके four month तक के वीडियो में जो वीडियो है उसमें बच्चे क्या-क्या activity करते हैं, क्या उनके milestone है, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में पाँच महीने के बच्चे के बारे में बताऊंगी, उसकी हाइट, वेट और उसकी नींद कितनी होनी चाहिए। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो आप लास्ट तक देखिए। अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हाइट की बात करेंगे कि बच्चे की हाइट कितनी होनी चाहिए। लंबाई तो गर्ल के लिए 63.7 सेंटीमीटर होनी चाहिए और बॉय के लिए 64.7 सेंटीमीटर होनी चाहिए। 63 पॉइंट का मतलब है 2.08 फीट के फीट के अप्रॉक्स होनी चाहिए और बॉयज़ में 2.12 फीट के लगभग होनी चाहिए। अब वेट के बारे में बात करेंगे कि कितना वेट होना चाहिए। तो गर्ल की बात करें पहले तो 5.6 से 7.5 के बीच में ये बच्चे का जो वेट है वो नॉर्मल है। बच्चे का जो वज़न होता है वो उसके हाइट के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर बच्चे की हाइट अच्छी है, नॉर्मल रेंज में है, तो उसका वेट भी सही रहेगा। अगर बच्चे की हाइट कम है तो बच्चे का वज़न भी कम हो सकता है। अब हम बॉय की बात करेंगे कि बेबी बॉय है तो उसका वेट कितना होना चाहिए। 6.2 से 8.2 केजी के बीच में नॉर्मल माना जाता है। Five month baby development, क्या उसके डेवलपमेंट हैं, क्या उसके milestone हैं, तो बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है उसका विकास भी बेहतर तरीके से होता जाता है। बच्चा अधिक समझदार हो जाता है, बच्चे के अंदर किसी भी टॉयज़ के प्रति क्यूरियोसिटी आने लग जाती है, वह समझने लगता है। जैसे हमने कोई टॉय उसके सामने रखा तो वह सम-, समझने की कोशिश करेगा कि यह टॉय बजेगा, मतलब या आवाज़ करेगा या कैसे चलेगा, ऐसा कुछ वह करने की शुरुआत कर देता है। बच्चे का लैंग्वेज डेवलपमेंट भी हो जाता है। पाँच महीने का बच्चा बच-, जो मुंह से कुछ अक्षर निकालना भी शुरू कर देता है। जब छोटा बच्चा होता है, पाँच महीने से छोटा बच्चा होता है, जब वो, अ, बोलता है, कुछ बच्चे खेलते टाइम कुछ अ आ ऐसे कुछ आवाज़ें निकालते हैं, तो जब बच्चा पाँचवें महीने तक आ जाता है तो बच्चे का जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वह भी होना शुरू हो जाता है। बच्चे के मुंह से कुछ अक्षर निकलना अपने आप ही शुरू हो जाते हैं। हाथों में नियंत्रण, अपने जो बच्चों के जो हैंड है उन पर कंट्रोल करना सीख लेते हैं वो, और जैसे किसी चीज़ को पकड़ना है तो वो अपनी उंगलियों का भी यूज़ करना शुरू कर देते हैं।
बच्चे को पेट के बल लिटाएं, टमी टाइम हेड को कंट्रोल करने के लिए बच्चों के बच्चों को पेट के बल लिटाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब बच्चा पाँच महीने का हो जाता है तो वह आराम से पेट के बल लेट जाता है और गर्दन उठाने की भी कोशिश शुरू कर देता है। गर्दन संभालना बच्चा वही है कि अगर हम पेट के बल लिटाएंगे, उसको डेली एक्सरसाइज करवाएंगे तो बच्चा बहुत जल्दी गर्दन संभालना सीख जाएगा, उसको कंट्रोल करना आ जाएगा। बैठने का बच्चा प्रयास भी करता है, पर हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि बिना किसी सहारे के बच्चों को नहीं बैठालना चाहिए, क्योंकि बच्चा उतने अच्छे से नहीं बैठ पाता है, तो साइड में पिलो वगैरह लगा के हम बच्चे को थोड़ी देर बैठा सकते हैं। पेरेंट्स के साथ खेलना भी शुरू कर देता है। पेरेंट्स के साथ खेलते खेलते वह अपने हाथ पैरों को तेज़ी से चलाकर बच्चा अपना खुशी दिखाएगा कि मतलब उसको अच्छा लगता है। अगर आप ध्यान दो कि अगर हम बच्चों से कुछ बात करते हैं, बच्चों के साथ खेलते हैं, फिर अचानक से बंद कर दें तो बच्चा रोना भी शुरू कर देता है। अब हम पाँच महीने के बच्चों को कौन सी activity करवाएं जिससे बच्चों का डेवलपमेंट सही हो और सही डायरेक्शन में हो, तो उसके लिए हम यही कर सकते हैं, बबल गेम, जैसे साबुन के जो पानी वाले जो बबल्स होते हैं वह बच्चों को हम दिखाएंगे तो बच्चा बहुत ज़्यादा खुश होगा, गर्दन उठाकर उन बबल्स को देखने की कोशिश करेगा। उससे क्या होगा कि बच्चे के जो गर्दन है कि जो मसल्स है वो काफ़ी स्ट्रांग होगी। हम ऐसा भी कर सकते हैं, जब बच्चे को पेट के बल लिटाएं तो कुछ आसपास टॉयज़ भी रख सकते हैं, बच्चा उनको खिसक कर उठाने की कोशिश करेगा, मुंह उठाकर देखेगा। तो ये सारी activity हम बच्चों के साथ करवा सकते हैं। बच्चे को हम कहानी सुना सकते हैं, बच्चों से बातें करें, कहानी सुनाएं, बच्चे उस चीज़ को बहुत ध्यान से सुनते हैं। बच्चों को समझ में नहीं आएगा पर वह ध्यान से सुनेंगे। तो ये चीज़ें हम activity बच्चों को करवाते रहें। आवाज़ वाले खिलौने बच्चों को खिला बच्चों को खेलने के लिए दें, जैसे आवाज़ कोई टॉय आवाज़ करता है तो उसको लेफ़्ट राइट या बच्चे के पीछे हम छिपा के रख सकते हैं, तो बच्चा उस चीज़ पर ध्यान देगा। बैठने की ट्रेनिंग भी दें बच्चों को तो बच्चा जल्दी से बैठना शुरू कर देता है। शुरुआत में हमें अपने ही निगरानी में रखना पड़ेगा क्योंकि बच्चा उतने अच्छे से नहीं बैठ पाता। डॉक्टर से कब संपर्क करें? जब बच्चा हमारा ये activity नहीं कर पा रहा है तो हमें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर करना मत भूलिए। आप हमारे चैनल का सब्सक्राइब बटन दबा लीजिए ताकि आपके पास नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए। धन्यवाद।